नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे youtube channel में जिसका नाम है civilPlusIT techno। दोस्तों आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे dimension style manager का, जो कि हमारा काम आता है autocad पे। दोस्तों आज हम कैड पर जाएंगे और कैड पे देखेंगे कि आप डायमेंशंस कैसे सेलेक्ट कर सकते हैं, एरो के साइज़, वहाँ पे आपको काफ़ी फंक्शन मिलेंगे, उनके बारे में डिस्कस करेंगे जो कि हमेशा ड्राइंग में दिक्कत आती है। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम जाएंगे अपनी autocad पे। मैंने यहाँ autocad खोल लिया दोस्तों। autocad में जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको कमांड टाइप करनी है डी। डी जब आप टाइप करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे लिखा आ जाएगा, देखिए दोस्तों आप देख पा रहे हैं ये लिखा हुआ है dimension style, जिसको DIMENSION MANAGER भी कहते हैं। देखिए दोस्तों इसमें नोटिफिकेशन आ रही है, create and modify dimension styles. A dimension style is a named collection of dimension setting that control the appearance of dimensions. You create dimension style to specify the format of dimension quickly and to ensure that dimension conform to standard. ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आप मोर हेल्प के लिए F1 भी दबा सकते हैं, लेकिन मैं इसको डी प्रेस करने के बाद यहाँ पे करता हूँ एंटर। एंटर करने के बाद दोस्तों आप ध्यान रखिए यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा जहाँ पे हमें स्टैंडर्ड पे जाना है। यहाँ पे एनोमेटिव लिखा हुआ है, लेकिन हमें एनोनेटिव पे नहीं जाना, हमें स्टैंडर्ड पे जाना है। तो स्टैंडर्ड पे जाने के बाद दोस्तों देखो यहाँ पे हमारे पास कुछ फंक्शन दिए हुए हैं। इसमें लिखा हुआ सेट करंट। सेट करंट का मतलब होता है set the style selected under style to current. The current style is applied to dimension you create. दोस्तों इस ऑप्शन को हम अपनी जो भी कमांड है या जो भी setting हम इसके अंदर करने वाले हैं उसे modify करने के बाद ही करना है। इसके बाद दोस्तों ये न्यू डायमेंशंस के लिए है, यहाँ पे हम कुछ न्यू डायमेंशंस अपनी खुद की क्रिएट कर सकते हैं, डायलॉग बॉक्स बना सकते हैं जो कि हमें काफ़ी काम आएगा। तो दोस्तों यहाँ पे हमें क्या करना है, हमें जाना है modify में। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों ओवरराइट का ऑप्शन है और कंपेयर का ऑप्शन है। तो हमें अभी क्या करना है, हमें जाना है modify में। दोस्तों modify में जाने के बाद देखो हमारे पास यहाँ पे कुछ ऑप्शंस हैं। पहला ऑप्शन है लाइन कमांड, दूसरा सिंबल एंड एरोस, तीसरा हमारे पास text का ऑप्शन है, चौथा हमारे पास फिट, उसके बाद प्राइमरी यूनिट्स, अल्टरनेटिव यूनिट्स और टॉलरेंस। दोस्तों सबसे पहले हम जाएंगे लाइंस में। लाइंस में जाने के बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें सिलेक्शन दी हुई है बाय ब्लॉक, बाय ब्लॉक। ठीक है दोस्तों, हम यहाँ पे बाय ब्लॉक भी कर सकते हैं, बाय लेयर भी कर सकते हैं। उसके अलावा हमने जो लाइन टाइप दिया हुआ है वो बाय लेयर दिया हुआ है, लाइन वेट जो दिया है वो बाय ब्लॉक दिया हुआ है। दोस्तों सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे होती है जो हम यहाँ पे डायमेंशंस यूज़ करते हैं। दोस्तों एक्सटेंड बियॉन्ड टिक्स, टिक्स के बाद में जो हमारे पास एक्सटेंड करेंगे हम वो हमारे पास यहाँ पे ज़ीरो वैल्यू है। अगर हम इसे बढ़ा देते हैं तो यहाँ पे जो हमारा एरो बना है दोस्तों, वो उसके साथ में यहाँ पे एक लाइन दिख जाती है जो कि डायमेंशन को रिप्रेजेंट करती है। उसके अलावा दोस्तों देखिए यहाँ पे जो मैंने स्पेसिंग दी हुई है बेस लाइन की, वो यहाँ पे मैंने ज़ीरो फीट ज़ीरो इंच और ये point three eight mini inch में दी हुई है, जो कि एक इंच से भी छोटा साइज़ है, या फिर आप इसको थर्टी एट सेंटीमीटर कह सकते हैं। ठीक है दोस्तों, उसके अलावा मैंने यहाँ पे जो कलर लिया है वो वाइट लिया हुआ था, जो कि हम यहाँ पे कलर चेंज कर सकते हैं। आप जो भी कलर लेना चाहें उस कलर के एरोज़ यहाँ पे बन जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो मैंने यहाँ पे एरोज़ का कलर डिफ़ॉल्ट वाइट लिया हुआ है। उसके बाद दोस्तों हम जाएंगे सेकंड में, सिंबल एंड एरोज़ में। दोस्तों मोस्टली ये ही जो फंक्शन है, line command, symbol and arrows and text and fit, और ये जो पांच पहले जो हमारे पास ऑप्शंस हैं ये ही काम आते हैं। इसमें सबसे पहले देखिए आप यहाँ पर लिखा हो फर्स्ट क्लोज फील्ड। दोस्तों जो एरो यहाँ पे मैंने जो लगाए हुए हैं वो क्लोज फील्ड के लगाए हुए हैं। आप चाहते हैं तो आप ऐसे एरो भी लगा सकते हैं जिससे कि आपको इस तरह का रिप्रेजेंट होगा। उसके बाद अगर आप यहाँ पे ये आर्किटेक्चर टिक लगाना चाहते हैं तो वो टिक भी लगा सकते हैं। ये आपके ऊपर है कि आप यहाँ पे क्या यूज़ करना चाहते हैं। मैंने यहाँ पे क्लोज ही यूज़ किया है। उसके अलावा दोस्तों जो लेटर है, लेटर का मतलब दोस्तों ये होता है कि जब भी आप किसी जो भी आपने diagram बनाया, अगर आप उसको रिप्रेजेंट करते हैं एरो से और उसके साथ में लिख देते हैं, जैसे सपोज करिए आपने एक ब्रिक बॉल बनाई है और आपको उसे दिखाना है टेक्स्ट में कि ये ब्रिक बॉल है, तो आप ब्रिक बॉल लिख के वहाँ पे एक एरो लगा के उसको रिप्रेजेंट करेंगे कि ये एक ब्रिक बॉल है, तो वो आपकी आती है दोस्तों लेटर में। जब आप लेटर लगाएंगे तो दोस्तों लेटर आपका वैसा ही आएगा जैसा कि आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। दोस्तों उसके बाद आपको यहाँ पे मेनली और मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है एरो साइज़। जैसा आप एरो साइज़ इसमें दिखाना चाहते हैं, जितना बड़ा दिखाना चाहते हैं आप उतना ही यहाँ पे कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, मैंने यहाँ पे अगर सपोज़ करिए इसको मैं वन फीट कर देता हूँ तो ये एरो साइज़ ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद सेंटर मार्क, सेंटर मार्क के लिए दोस्तों आपको मार्क करना है। यहाँ पे अगर हम आप नन मार्क करेंगे तो आपको यहाँ पे एक साइज़ देना पड़ेगा पर्टिकुलर। उसके बाद आपको ये मार्क करना है। दोस्तों अगर आप ये मार्क नहीं लगाते तो ये आपके जो सेंटर में जो दिख रहा है एक छोटा सा ये डॉट, ये डॉट अगर आप यहाँ पे नन करते हैं तो ये यहाँ से गायब हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये सेंटर लाइन आपकी पिक नहीं करेगा। उसके अलावा अगर आप दोस्तों यहाँ पर लाइन करते हैं तो देखिए दोस्तों ये कि क्रॉस हेयर की तरह परफॉर्म होगा और आपको ये क्रॉस हेयर की तरह यहाँ पे दिखेगा।
उसके अलावा हमारे पास दोस्तों अगला नेक्स्ट है टेक्स्ट। टेक्स्ट में दोस्तों हमें क्या करना है, यहाँ पे देखिए सिलेंडर स्टैंडर्ड सेलेक्ट करना है। अगर आप एनोमेटिव करेंगे तो उसमें आपके अदर कंडीशंस अप्लाई होंगी। उसके अलावा आप में जो कलर रखना चाहते हैं यहाँ पे वो आप कलर टेक्स्ट के लिए रख सकते हैं। मैंने यहाँ पे डिफ़ॉल्ट वाइट रखा हुआ है। उसके आप इसके बाद आपको अगर फिलिंग का आप रखना चाहते हैं तो फिलिंग बैकग्राउंड का कलर कैसा होना चाहिए दोस्तों, तो वो ऐसा होगा। जो भी कलर आप यहाँ पे चूज़ करना चाहते हैं वो कलर आप यहाँ पे रख सकते हैं। मैंने यहाँ पे बैकग्राउंड कलर वाइट रखा हुआ है। ठीक है दोस्तों। उसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पे टेक्स्ट हाइट देखनी है। आप टेक्स्ट की हाइट कितना देना चाहते हैं। अगर आप यहाँ पे टेक्स्ट की हाइट यहाँ पे मैंने पाँच इंच दी हुई है, अगर आप इसे वन फीट करना चाहते हैं तो ये टेक्स्ट की हाइट ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी, जैसा कि आप diagram में देख सकते हैं। ये यहाँ पे बढ़ गई है। जितनी आप बढ़ाना चाहोगे आप इतनी ही ये बढ़ सकती है दोस्तों देखिए। और जितनी आप इसको कम करेंगे उतना ही ये आपके लिए अच्छा होगा, क्योंकि ये आपके एरो के साइज़ से बाहर नहीं जाएगा। ठीक है दोस्तों। उसके अलावा यहाँ पे देखिए आपके वर्टिकल दिया हुआ है जो कि सेंटर में है। अगर आप इसको अबव करेंगे तो वो ऊपर दिखाई देगा, आउटसाइड करेंगे तो आपके जो डायमेंशन की वैल्यू होगी वो आउटसाइड दिखाई देगी। बिलो प्रेस करने पे दोस्तों ये बिलो दिखाई देगी। तो आप ये मोस्टली सेंटर पे ही रखिए। उसके अलावा हॉरिजॉन्टल की वैल्यू भी सेम आएगी दोस्तों। आप जैसा रखना चाहते हैं आप वैसा यहाँ से कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों। उसके अलावा हमारे पास ऑप्शन आता है फिट का। दोस्तों यहाँ पे आपको ज़्यादा नहीं करना है, आप यहाँ पे जितना ज़्यादा चेंजेस करेंगे उतनी ही प्रॉब्लम्स होती हैं। आपको एक बार एक अपना सिलेक्ट कर लेना है कि आपको कैसे करना है। दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ आइदर टेक्स्ट और एरो बेस्ट फिट, मतलब यहाँ पे ये ऑटोमेटिकली एक सिलेक्शन हुई हुई है जो कि आपकी इजीली वो पिक कर लेगा जो भी आपका साइज़ एरो का और टेक्स्ट का बनता है। उसका दोस्तों आपको ये ध्यान रखना है कि जो आपके प्राइमरी यूनिट्स हैं वो इंजीनियरिंग में है, साइंटिफिक है, डेसिमल में है, या फिर आप आर्किटेक्चरली यूज़ कर रहे हैं उसको, या फ्रैक्शन आप यूज़ कर रहे हैं। जैसी वैल्यू आप यहाँ से पिक करेंगे वो वैसा ही यहाँ पे आपको दिखाएगा।
ठीक है दोस्तों, यहाँ से आपको डेसिमल डिग्री ही सिलेक्ट करनी है दोस्तों। अल्टरनेटिव यूनिट्स यहाँ पे मैंने डिस्प्ले में ऑफ़ कर रखे हैं क्योंकि मुझे उसकी ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाहते हैं तो आप उसको ऑन भी कर सकते हैं, जिसकी वजह से वो आपको ब्रैकेट में जो भी आप अल्टरनेटिव यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे वो दिख जाएंगे। टॉलरेंस में दोस्तों यहाँ पे मैंने इसको जो नन कर रखा है, आप इसको सिस्टमेटिकली कर सकते हैं या फिर डेविएशनली कर सकते हैं, आप जैसा करना चाहे वैसा कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आप इसे नन ही रखें तो ये अच्छा दिखेगा। दोस्तों यहाँ पे टॉलरेंस में आपको मोस्टली देखिए यहाँ पे जैसे ही आप अगर सिस्टमेटिकली यहाँ पे यूज़ करते हैं तो देखिए आपकी डायमेंशंस काफ़ी चेंज हो जाती हैं। तो आपको दोस्तों मैं कहूँगा और रिकमेंड करूँगा कि आप इसको ऑफ ही रखिए क्योंकि ये हमारे लिए ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। हमारे जो सिस्टम है वो आपके पहले पाँच जो यहाँ पे दिए हुए हैं इनसे ही हमारा काम चल जाता है। हमें इनमें ही चेंजेस करके मोस्टली जो ड्राइंग बनती हैं वो इनके इनसे काम चल जाता है। हमें यही करनी है, यही हमारे प्राइमरी डिफ़ॉल्ट वैल्यू है जो हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे वही हमारी बैकग्राउंड में परफॉर्म करेंगी और उसी से ही हमारी जो ड्राइंग है वो बनेगी। ठीक है दोस्तों, जब भी आप यहाँ पे कुछ चेंज करते हैं उसके बाद आपको करना है ओके दबाना है यहाँ से, और ओके दबाने के बाद में आपको नेक्स्ट स्टेप पे क्या करना है वो सेट एज करंट पे सेट करना है। लेकिन दोस्तों मुझे यहाँ पे कुछ चेंज नहीं करना तो मैं यहाँ से इसको कैंसिल कर रहा हूँ। उसके बाद में आपको यहाँ पे जाके सेट एज करंट करना है। जब भी आप modify करते हैं, मुझे यहाँ पे कुछ modify नहीं करना, इसलिए मैं यहाँ पे इसको क्लोज़ कर रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, ये था आज का वीडियो। होपफुली आपको अच्छा लगा होगा। लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। दोस्तों मैंने दो वीडियो और बनाए हैं AutoCAD से रिलेटेड, वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, वहाँ से आप इसको देख सकते हैं।